नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्यामल और आप देख रहे हैं WorkerVoice.in। दोस्तों, आप में से जिन लोगों के पास भी ईपीएफ यानी कि पीएफ का खाता है, उनके लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी हमारे पास आई है, जिसको आज मैं आपसे शेयर करने जा रहा हूं। आपको बता दूं कि जितने भी पीएफ धारक हैं, जिनका पीएफ का अकाउंट है, उनको उस पीएफ अकाउंट के अगेंस्ट अगर मेंबर्स की डेथ हो जाती है तो इंश्योरेंस का क्लेम दिया जाता है उनके नॉमिनी को, उनके डिपेंडेंट को या फिर उनके जो उत्तराधिकारी हैं उनको। उसके लिए एक स्कीम है EDLI, जिसमें कि केंद्र सरकार ने जो क्लेम की राशि है उसको 7 लाख रुपए तक कर दी है। किसी पीएफ खाता धारक के अचानक से मृत्यु हो जाने पर सेवा के दौरान ये लाभ उनके नॉमिनी को या उत्तराधिकारी या फिर परिवार के सदस्यों को दिया जाता है। आज हम इसी के बारे में बताएंगे कि पहले इस स्कीम के तहत कितना पैसा मिलता था और अभी सरकार ने इसके लिए क्या घोषणा की है, इसका नोटिफिकेशन आपको कहाँ मिलेगा और कैसे क्लेम करते हैं और इस क्लेम करने के दौरान आपको क्या-क्या मिलता है। इन सारी बातों की जानकारी के लिए आपसे अनुरोध है इस वीडियो पे आप अंत तक बने रहें और अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को जरूर क्लिक करें ताकि हम इस चैनल पे आप वर्कर से संबंधित जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। तो आइए दोस्तों, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करके जानते हैं, लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक जरूर कर दें। EPFO के द्वारा सभी मेंबर्स को जीवन बीमा की सुविधा प्रदान की जाती है, जिसमें EPFO के द्वारा मेंबर्स को employee deposit link insurance scheme 1976 यानी कि EDLI के तहत कवर किया गया है, जिसमें किसी भी पीएफ खाताधारी कर्मचारी की सेवा के दौरान अचानक मृत्यु होने पर उसके नॉमिनी या परिवार के सदस्य को मुआवजा का भुगतान किया जाता है, जिसको EDLI यानी कि एम्प्लॉय डिपॉजिट लिंक इंश्योरेंस कहते हैं। जैसे ही किसी भी कर्मचारी का पीएफ का खाता उसके एम्प्लॉयर के द्वारा ओपन किया जाता है, उसमें आपका कंट्रीब्यूशन और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन जमा होने लगता है, तो उसके साथ आपको तीन अलग-अलग बेनिफिट्स मिलते हैं। पहला ईपीएफ हो गया, दूसरा ईपीएस हो गया और तीसरा EDLI हो गया। ईपीएफ में क्या होता है, आपका और एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन सेम जमा होता है। उसी प्रकार ईपीएस में क्या होता है, कुछ पेंशन का जो राशि होता है वो एम्प्लॉयर के कंट्रीब्यूशन से कटता है। और इसके बारे में अगर आप अधिक जानना चाहते हैं तो हमने पीएफ के बारे में एक वीडियो के माध्यम से जानकारी दी है काफ़ी पहले, जिसको यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं। इसके साथ ही नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा। लेकिन आज जो हम बात करने आए हैं EDLI के बारे में। EPFO ने सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी यानी कि सीबीटी मीटिंग में 9 सितंबर 2020 को ही फैसला लिया था, जिसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिनांक 29 अप्रैल 2021 को प्रकाशित किया गया है, जिस नोटिफिकेशन के अनुसार EDLI स्कीम के तहत अब pf मेंबर्स को न्यूनतम 2.5 लाख और अधिकतम 7 लाख रुपए राशि का लाभ दिया जाएगा। अब इसके बाद आप पूछेंगे EDLI स्कीम के लिए कैसे हम दावा कर सकते हैं, कैसे क्लेम कर सकते हैं। तो आपको बता दूं, किसी भी पीएफ खाता धारक जिनका अकाउंट एक्टिव है, यानी कि उनका कंट्रीब्यूशन अकाउंट में जमा होना चाहिए करेंटली, यानी कि लास्ट महीने, और अचानक से उनकी मृत्यु हो जाती है, तो ऐसे में उनके जो नॉमिनी हैं या फिर परिवार के सदस्य हैं या उत्तराधिकारी हैं, वो EPFO विभाग में ऑनलाइन या ऑफलाइन क्लेम करके राशि प्राप्त कर सकते हैं। यही नहीं बल्कि जब आप क्लेम करेंगे तो EDLI के तहत जो आपका अमाउंट है वो तो दिया ही जाएगा, इसके साथ अन्य राशि भी दी जाती है जिसकी जानकारी हम अभी आपको देने जा रहे हैं। इसके बाद आपका सवाल होगा कि EDLI के तहत हम ऑनलाइन क्लेम कैसे करें। तो सबसे पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, अगर आपके पास पीएफ अकाउंट है तो सबसे पहले अपना यूएनए नंबर एक्टिवेट कर लें। एक्टिवेट करने के साथ ही साथ केवाईसी भी कर लें। अगर आपने केवाईसी नहीं किया है तो नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, जिसके माध्यम से आप केवाईसी कैसे करेंगे उसकी जानकारी हमने दे रखी है, दो तीन वीडियो है। और केवाईसी करते ही सबसे पहले अपने अकाउंट में नॉमिनी ऐड कर लें, जो भी आपके फैमिली के मेंबर हैं, क्योंकि जब तक नॉमिनी ऐड नहीं रहेगा तब तक आप ऑनलाइन क्लेम नहीं कर सकते हैं। और अगर आपका नॉमिनी ऐड है तो ऐसी स्थिति में आपके परिवार के सदस्य या नॉमिनी जो है ऑनलाइन यूनिफाइड मेंबर पोर्टल पे लॉगिन करने के बाद death claim filing by beneficiary option पे जाकर के आपको फॉर्म ट्वेंटी टेन डी और फॉर्म फाइव I F को सबमिट करना होगा, जिसके बाद आपको आपके अकाउंट में क्लेम मिल जाएगा। इसके बाद किसी कारणवश आपने नॉमिनी ऐड नहीं कर रखा है तो आपको ऑफलाइन माध्यम का सहारा लेना होगा। ऑफिस में जाकर के फॉर्म भर के आप सबमिट करेंगे, उसके बाद आपको इसका बेनिफिट मिल पाएगा। इसके बाद अंत में आपको बता दूं कि जैसे ही आप EDLI scheme के लिए क्लेम करते हैं तो इसके साथ अलग-अलग आपको तीन बेनिफिट्स और मिलते हैं, जैसे कि आपके जो अकाउंट में एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन जमा हुआ है वो आपको ब्याज सहित आपके अकाउंट में क्रेडिट कर दिया जाएगा, और वो भी क्लेम करने के बाद ऑटोमेटिक ये प्रक्रिया है जो कि ईपीएफ के तहत होगा। इसके बाद पीएफ खाता धारक की जो सेवा है 10 साल से कम है तो ऐसे में जो आपका पेंशन का राशि है वो कैलकुलेट करके आपको मिल जाएगा। अगर 10 साल से अधिक हो चुकी है तो आपका पेंशन जो है नियम के हिसाब से शुरू हो जाएगा। अंत में आपको बता दूं कि EDLI scheme के तहत जो पैसा है कैलकुलेशन के हिसाब से दिया जाता है, जो कि अभी के नियम के हिसाब से कम से कम 2.5 लाख और अधिकतम 7 लाख सरकार के द्वारा कर दिया गया है। इसमें जो भी आपका कैलकुलेशन होगा उसके हिसाब से मिल जाएगा। और अगर आप कमेंट्स करके बताएंगे तो इस स्कीम के बारे में पूरी जानकारी का एक अलग से वीडियो बना करके आपको जानकारी दूंगा। कैलकुलेशन के हिसाब से जो भी आपका अमाउंट होगा आपके नॉमिनी या परिवार का सदस्य या उत्तराधिकारी के दे दिया जाएगा। इसका नोटिफिकेशन डाउनलोड करने के लिए या फिर डिटेल में पढ़ने के लिए आप हमारे ब्लॉग W W worker voice dot in पर जा सकते हैं। आपका कोई भी सवाल हो नीचे कमेंट्स में लिख करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक करेंगे और अधिक से अधिक शेयर करेंगे ताकि अधिक से अधिक साथियों तक जानकारी पहुंच पाए। इसके साथ ही विदा लेता हूं, जल्द ही एक नई जानकारी के साथ मिलते हैं। धन्यवाद।